Hello friends, welcome to our ready exam YouTube channel. आज की वीडियो पे हम हिंदी के प्रमुख रचनाकार और उनकी कृतियों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। आइए वीडियो का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सरस्वती पत्रिका के यशस्वी संपादक कौन थे? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी। कौन थे? महावीर प्रसाद द्विवेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कल्याण किस प्रकार की पत्रिका है? तो धार्मिक पत्रिका है। जो कल्याण पत्रिका है वह धार्मिक पत्रिका है। इसके बाद अगला प्रश्न है, चिंतामणि किस लेखक की कृति है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल की चिंतामणि कृति है। चिंतामणि आचार्य रामचंद्र शुक्ल की कृति है। इसके बाद अगला प्रश्न है, चंद्रकांता उपन्यास के लेखक कौन है? तो देवकीनंदन खत्री। चंद्रकांता उपन्यास के लेखक देवकीनंदन खत्री। हिंदी में जासूसी उपन्यासों के प्रसिद्ध लेखक हैं तो गोपाल राम गहमरी। कौन है? गोपाल राम गहमरी। इसके बाद अगला प्रश्न है, अपने अपने अजनबी उपन्यास के लेखक तो अज्ञेय। अपने अपने अजनबी उपन्यास के लेखक अज्ञेय हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, सेवा सदन किसका उपन्यास है? तो मुंशी प्रेमचंद्र का। प्रेमचंद्र के उपन्यास के कृषक जीवनी की समस्याएं किसमें है? तो गोदान में। मुंशी प्रेमचंद्र जी का जो गोदान है उसमें कृषक जीवन की समस्याओं को प्रदर्शित किया गया है। इसके बाद अगला प्रश्न है, ठेठ हिंदी के ठेठ हिंदी का ठाठ क्या है? अगला प्रश्न, ठेठ हिंदी का ठाठ के लेखक कौन है? तो अयोध्या सिंह उपाध्याय। अयोध्या सिंह उपाध्याय। इसके बाद अगला प्रश्न है, हिंदी का पहला उपन्यास किसे माना जाता है? तो परीक्षा गुरु को हिंदी का पहला उपन्यास माना जाता है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप इसको थोड़ा सही से देखिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न, तितली किसका उपन्यास है? तो जयशंकर प्रसाद जी का तितली उपन्यास है। झूठा सच किसका उपन्यास है? तो यशपाल जी का। किसका है? यशपाल जी का झूठा सच उपन्यास है। महिला मैला आंचल के लेखक कौन है? तो मैला आंचल के लेखक हैं फरीणेश्वरनाथ रेणु। मैला आंचल के लेखक फरीणेश्वरनाथ रेणु। इसके बाद अगला प्रश्न है, गुनाहों का देवता उपन्यास के लेखक कौन है? तो धर्मवीर भारती गुनाहों के देवता के उपन्यासकार हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, तमस उपन्यास। तमस उपन्यास के लेखक तो भीष्म साहनी। तपन उपन्यास के लेख तमस उपन्यास के लेखक भीष्म साहनी। इसके बाद अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है? तो पृथ्वीराज रासो। ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पृथ्वीराज रासो को हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य तो प्रियवास। क्या है? प्रियवास हिंदी का प्रथम महाकाव्य है खड़ी बोली में। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत भारती के रचयिता कौन है? तो निराला। भारत भारती के रचयिता हैं निराला। ये भी आपका बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसके बाद हिंदी गद्य का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को हिंदी गद्य का जन्मदाता माना जाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? किस काल को स्वर्ण काल? तो भक्ति काल को स्वर्ण काल कहा जाता है। यह भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। सूरदास के गुरु कौन थे? तो सूरदास के गुरु वल्लभाचार्य जी थे। कौन थे सूरदास के गुरु? वल्लभाचार्य। कामायनी किस प्रकार का ग्रंथ है? तो महाकाव्य। कामायनी एक महाकाव्य है। गागर में सागर भरने का कार्य किस कवि ने किया है? गागर में सागर भरने का काम बिहारी जी ने किया है। किसने किया है? बिहारी जी ने। इसके बाद अगला प्रश्न है, बिहारी किस राजा के राज दरबारी कवि थे? तो बिहारी जय सिंह के दरबारी कवि थे। इसके बाद अगला है, पूस की रात कहानी के रचनाकार हैं तो मुंशी प्रेमचंद्र जी ने पूस की रात कहानी के रचनाकार हैं। ध्रुव स्वामिनी नाटक के रचयिता हैं तो जयशंकर प्रसाद जी ध्रुव स्वामिनी के नाटक के रचयिता हैं। चिंतामणि के लेखक कौन हैं? तो रामचंद्र शुक्ल चिंतामणि के लेखक हैं। इसके बाद निर्गुण भक्ति काव्य का प्रमुख कवि कौन है? तो कबीर दास जी आपके निर्गुण भक्ति काव्य का प्रमुख कवि है। इसके बाद अगला प्रश्न, श्रद्धा किस कृति की गायिका है? तो कामायनी। श्रद्धा किस कृति की गायिका है? गायिका नहीं, सॉरी, नायिका। किसकी? श्रद्धा किस कृति की नायिका है? तो कामायनी की नायिका है। इसके बाद अगला प्रश्न है, हिंदी के प्रथम प्रकार है तो लल्लू लाल। कौन है? लल्लू लाल। हिंदी के प्रथम प्रकार तो लल्लू लाल। ये क्वेश्चन थोड़ा सा डाउट है। इसके बाद अगला प्रश्न है, हिंदी के प्रथम प्रकाशित पत्र का नाम है तो उतंड मार्तंड। इसके बाद अगला प्रश्न है, रामधारी सिंह दिनकर को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार किस कृति पर प्राप्त हुआ था? तो उर्वशी पर। किस पर प्राप्त हुआ था? उर्वशी पर। इसके बाद अगला प्रश्न है, पद्मावत किसकी रचना है? तो जायसी की। पद्मावत जायसी की रचना है। इसके बाद अगला है आपका, अशोक के फूल निबंध के रचनाकार हैं तो हजारी प्रसाद द्विवेदी। अशोक के फूल निबंध के रचनाकार हजारी प्रसाद द्विवेदी। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत भारती काव्य के रचनाकार हैं तो मैथिली शरण गुप्त। भारत भारती काव्य के रचनाकार मैथिली शरण गुप्त हैं। इसके बाद प्रेम सागर के रचनाकार हैं तो लल्लू लाल। प्रेम सागर के रचनाकार लल्लू लाल। पंच परमेश्वर कहानी के लेखक हैं तो प्रेमचंद्र। प्रेमचंद्र, मुंशी प्रेमचंद्र पंच परमेश्वर कहानी के लेखक हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, हार की जीत कहानी के कहानीकार हैं तो सुदर्शन जी। कौन है? सुदर्शन जी।
हार की जीत कहानी के कहानीकार। इसके बाद अगला प्रश्न है, रानी केतकी की कहानी के रचयिता हैं तो इंसा अल्लाह खां। रानी केतकी की कहानी के रचयिता इंसा अल्लाह खां। ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले हिंदी के प्रथम साहित्यकार थे आपके सुमित्रा नंदन पंत। कौन थे? सुमित्रा नंदन पंत। इन्होंने ज्ञानपीठ पहला हिंदी के प्रथम साहित्यकार थे और इन्होंने ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त किया। इसके बाद अगला प्रश्न है, विनय पत्रिका के रचयिता हैं तो तुलसीदास जी ने। विनय पत्रिका के रचयिता तुलसीदास। मजदूरी और प्रेम निबंध के रचनाकार हैं तो सरदार पूर्ण सिंह। सरदार पूर्ण सिंह मजदूरी और प्रेम निबंध के रचनाकार। इसके बाद अगला प्रश्न है, कमल का सिपाही क्या है? तो यह आत्मकथा है। कमल का सिपाही आत्मकथा है। इसके बाद खड़ी बोली के सर्वप्रथम लोकप्रिय कवि कौन माने जाते हैं? तो अयोध्या सिंह उपाध्याय। कौन माने जाते हैं? अयोध्या सिंह उपाध्याय। इन्हें हरि औध के नाम से भी जानते हैं या इनका पूरा नाम अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औध। इसके बाद अगला प्रश्न है, द्विवेदी युग का नामकरण किसके नाम पर हुआ? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर द्विवेदी युग का नामकरण हुआ। अगला प्रश्न है, मृगनयनी उपन्यास के रचनाकार हैं तो वृंदावन लाल वर्मा। मृगनयनी उपन्यास के रचनाकार वृंदावन लाल वर्मा। अगला प्रश्न, भ्रमर गीत के रचयिता हैं तो सूरदास जी। भ्रमर गीत के रचयिता सूरदास जी। साक्षी के रचयिता तो कबीर दास जी। साक्षी के रचयिता कबीर दास जी। वह मनुष्य है जो मनुष्य के लिए मरे के रचयिता है तो मैथिली शरण गुप्त। कौन है? मैथिली शरण गुप्त। चीफ की दावत कहानी के रचनाकार हैं तो भीष्म साहनी। आज की वीडियो के हमारे 50 प्रश्न समाप्त हुए। उम्मीद है यह 50 क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अपने दोस्तों पर ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए। Thanks for watching my YouTube channel ready exam.